Good morning my YouTube family, कैसे हो आप सब? तो यहाँ पर मेरे सुबह के काम जो है हो चुके हैं, जो कि मैंने साफ़ सफाई वगैरह सब कुछ कर दी। और बेडशीट तो मेरी कभी निकलती नहीं है, जैसे बेड पे जो बेडशीट डाली हुई है ना मैंने, कभी नहीं निकलती, लेकिन वो उसको ना सुबह को मैं झाड़ देती हूँ उसको। तो देखिए सब कुछ साफ़ सफाई हो चुकी है। और आज मेरे husband से भी मिल लीजिए, और जहाँ पर भी जाओगे इनका फ़ोटो ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैं हर समय चलते फिरते मतलब हर समय नज़र मतलब उन्हीं पे रहती है। तो इस वजह से ना मैंने हर जगह फ़ोटो लगा रखा है, जैसे कि रूम में काफ़ी बड़ा भी फ़ोटो फ्रेम बनवा रखा है।
हेलो, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Sunita Sharma चैनल पर। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और मेरा काम ख़त्म हो चुका है, जो कि नहाना भी हो चुका है। और आज ना मैंने मेहंदी लगाई थी, जो कि मेहंदी ना दो तीन घंटे से कम से कम लगती है। दो तीन घंटे के लिए कम से कम लगाना चाहिए इसको, तीन घंटे कम से कम लगा लो। और उसके बाद में तब धो ना तो तभी कलर छोड़ती है मेहंदी। तो मैंने दो तीन घंटे के लिए लगा ली। लगाने के बाद में फिर बाकी का काम ख़त्म किया। और काम ख़त्म करने में ना, गर्मियों में मेहंदी लगाने में ना ये प्रॉब्लम होती है कि अगर पंखे के नीचे बैठ जाओगे तो ठीक है, और अगर आप काम करोगे ना तो सारी मेहंदी ना बहने शुरू हो जाती है <laughs> मतलब पसीना से तो निकलना शुरू हो जाता है उसका। तो इस वजह से ना गर्मियों में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और अभी नहाने के बाद भी इतनी गर्मी है कि तुरंत ही गर्मी शुरू हो जाती है। और किचन में जाने का तो बिल्कुल मन नहीं करता, लेकिन किचन में तो जाना पड़ेगा, क्योंकि बिना किचन में जाए काम तो होगा नहीं किचन का, खाना पीना जो भी है। और आजकल तो सुबह सुबह जैसे चाय बनाई ना, चाय वगैरह बनाई, उसी टाइम पे इतने पसीने आ रहे थे कि कपड़े मतलब भीग जाते हैं आजकल। और खुद से ही अपने आप में ऐसा लगती है जैसे स्मेल सी शुरू हो गई क्या, जैसे ही पसीना आ जाता है। गर्मियों में ना बहुत ज़्यादा वो लगती है, ठंडी अच्छी लगती है, गर्मी अच्छी नहीं लगती। गर्मी में बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। और बाकी अपना ब्लॉग शुरू कर, और ब्लॉग को पूरा देखिएगा। और वीडियो में आगे से बढ़ने से पहले वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ।
और मैं आ चुकी हूँ किचन में, जो कि किचन में बनानी है मुझे सब्जी, और सब्जी में बनानी है कटहल की सब्जी। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है, ऑयल डाल दिया है मैंने। और ऑयल ना कम ज़्यादा भी कर सकते हो, जैसे एक आध कमेंट आ रहा था कि आप ऑयल ज़्यादा यूज़ करते हो, तो देखो अपने घर का अपना अपना तरीका होता है। और इसमें ना थोड़ा सा कटहल में तो थोड़ा सा ज़्यादा ही जाता है थोड़ा, क्योंकि कटहल में हम थोड़ा एक्स्ट्रा डालते हैं ना तो थोड़ी अच्छी लगती है, नहीं तो वो बिल्कुल सूखी सूखी हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने जीरा डालने के बाद में जीरा डाला, थोड़ी सी हींग डाली और उसके बाद में मैंने ये कटहल ऐड कर दी है। और कटहल ना थोड़ा सा इसको मिक्स कर लूँगी, अभी पूरी नहीं डाली है मैंने कटहल, थोड़ी सी कटहल को इसमें मिक्स करने के बाद में और साइड में कर दूँगी इसको, क्योंकि हमारा जो ऑयल गर्म होता है ना तो वो इसमें थोड़ा सा वो हो जाता है और ये भी मिक्स हो जाती है। और उसके बाद में इसमें डाल दूँगी मैं सभी मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची। और कटहल में ना थोड़ी सी मिर्ची भी मैं ज़्यादा डालती हूँ, मतलब मेरे घर में थोड़ा ज़्यादा पसंद करते हैं, ऐसे तो कम ज़्यादा कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इसमें बाद में इसको मिक्स करने के बाद में मैं बाकी कटहल को भी रख दूँगी। और इसमें बाद में ना मैंने थोड़ी सी कटहल और भी बचा के रखी थी, वो ज़्यादा कट गई थी थोड़ी सी, वो भी मैं बाद में ऐड कर दूँगी इसमें, क्योंकि ऐसा होता है ना जैसे सब्जी तो बच जाएगी ना तो वो शाम को भी काम आ जाएगी, लेकिन जो हमारी कटी हुई रखी रहती ना वो ख़राब हो जाती। तो मैंने थोड़ी सी थी वो, तो इसमें बाकी मैंने नमक भी ऐड कर दिया है सब्जी में। और नमक भी डालने के बाद मैं मिक्स कर लूँगी इसको। और इसको थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी इसमें, एक चमचे के बराबर। और बिल्कुल मीडियम गैस पे रख देंगे हमको इसको, और बीच बीच में ना चलाती रहूँगी इसको, क्योंकि इसे बीच बीच में जब चलाते रहते हैं ना तो क्योंकि सूखी सब्जी जो भी होती है उन्हें बीच में चलाना पड़ता है। तो देखिए इसमें थोड़ी सी सब्जी और थी ना वो कटहल, वो भी मैंने इसमें मिक्स कर दी थी। और वो इसी वजह से मिक्स की थी क्योंकि वो कटी हुई थी, बहुत मेहनत से कटती है ये, और हम ऐसे ही छोड़ देती। फिर मैंने कहा सब्जी तो शाम को काम आ जाएगी, अगर एक्स्ट्रा भी हो जाएगी ना तो शाम को काम आ जाती है, खा लेते हैं हम लोग शाम को। तो इसको भी मैं ढक के रख दूँगी इसको, और बीच में दो तीन बार मतलब चलानी पड़ेगी ये सब्जी। और उसके बाद में मैं यहाँ पर अपना आटा वगैरह भी कर लूँगी, जो भी काम होते हैं किचन के मतलब वो भी कर लूँगी। साथ ही साथ बर्तन वगैरह, क्योंकि बर्तन से क्या होता है हम इकट्ठे कर देते हैं ना, तो बर्तन देख के मुझे बहुत गुस्सा आता है। तो बर्तन तो मैं बिल्कुल साथ के साथ जैसे ही मेरे बर्तन खाली होते हैं ना, थोड़े थोड़े बर्तन, तो उनको मैं रख लेती हूँ। फिर से मैं दोबारा से इसको सब्जी को बीच में चेक कर लूँगी। और इसके जो वो होते हैं ना, जैसे बीज होते हैं, बीज बहुत अच्छे लगते हैं मुझे, जो कटहल के बीज होते हैं। और इसमें थोड़ा सा बाद में लास्ट में डालूँगी इसमें गरम मसाला, और ज़्यादा कुछ मसाले ऐड नहीं किए मैंने। और जो प्याज खाते हैं ना, इसमें प्याज भी डालो तो बहुत अच्छी लगती है। मेरे यहाँ कम प्याज यूज होती है, आप लोगों ने देखा कि बहुत कम प्याज डालती हूँ मैं, कभी-कभी बनाती हूँ क्योंकि बच्चे वगैरह तो खा लेते हैं लेकिन बड़े नहीं खाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरी कटहल की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, बहुत टेस्टी सी।
सबका खाना पीना हो चुका है, अब लगा लूँगी मैं अपनी प्लेट जो कि मैं ही बाकी रह गई हूँ। बाकी सबने खाना खा लिया और प्रांशु के लिए मैंने दो रोटी ना सेक के रख दी हैं, तो वो जब तक गर्म रहती हैं, क्योंकि आने वाला ही टाइम हो जाता है उसका स्कूल से ना, तो दो रोटी सेक के रख दी है। कभी कभी खाता है, कभी नहीं भी खाता, तो मैं दो रोटी बना के रख देती हूँ उसके लिए, क्योंकि गर्मी हो रही है तो गर्मी में फिर से मन नहीं करता किचन में आने का।
और अभी हो रहा है शाम का टाइम और बच्चों को ना मैंगो शेक पीने का मन था कि मम्मी हमें मैंगो शेक बना दो, तो मैंने सोचा चलो बना देती हूँ। ये थोड़े से आम रखे हुए थे अभी, तो मैंने कहा मैंगो शेक बना देती हूँ इनका। और जैसे बाद में लास्ट में आम रह जाती है ना, तो उनका ना मैंगो शेक ही बनता है, क्योंकि जो छोटे छोटे आम रह जाते हैं उनका सोचते हैं ना कि मैंगो शेक ही बना लें, बड़े बड़े आम तो खा लेते हैं और छोटे आम जो होते हैं ना कि मैंगो शेक बना के दे दो, कौन हाथ करे ना, हाथ करने पड़ेंगे गंदे, तो इस वजह से ना मैंने मैंगो शेक बना दिया यहाँ पर। तो ये कट कर लिया है मैंने सभी, जितने भी मैंगो थे ना ठीक ठीक से वो सब कट कर लिया मैंने। और बाकी इसमें चीनी भी ऐड कर दूँगी, और चीनी मेरे बच्चे थोड़ा मीठा पीते हैं, इसमें थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा डालूँगी मैं, और बाकी डालूँगी दूध। तो एक गिलास दूध डाल दिया मैंने, पानी नहीं डालती मैं इसमें, पानी नहीं डालती क्योंकि मैंगो शेक ना दूध से ही अच्छा लगता है, पानी डाल दो तो पानी पानी सा हो जाता है। तो मेरा बहुत अच्छा मैंगो शेक बन के तैयार हो चुका है और इनको मैं गिलास में कर लूँगी, दो, दोनों के लिए दे दूँगी इन्हें। और देखिए टेस्टी सा आप लोग भी पी लीजिए। और उसके बाद ये बच्चों को ना मतलब जब मैंगो शेक बन गया तो कुछ फिर खाने के लिए भी चाहिए, तो थोड़े से ना आलू रखे हुए थे मेरे पास सुबह के, जो प्रांशु लंच में ले जाता है ना, तो उसके सब्जी रखी हुई थी, तो वो उसको मैंने मिक्स करके ना उस मैंने कहा चलो दो दो सैंडविच बन जाएंगी, एक एक बन जाएंगी, इतने ही आलू थे बिल्कुल, तो दोनों का मैंने कहा काम हो जाएगा, चलो एक एक इसे भी दे देती हूँ। तो मैंगो शेक के साथ में वैसे भी कुछ हो तो अच्छा लगता है ना, बच्चों को तो वैसे भी खाने पीने की चीज़ें देते रहो बस और खुश, क्योंकि <laughs> उनको किचन में गर्मी वगैरह से तो कोई मतलब नहीं होता ना बच्चों को, बड़ों को गर्मी लगती है लेकिन बच्चों को कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि उन्हें क्या काम करना पड़ता है। लेकिन चलिए कोई नहीं, बच्चों के लिए तो सब करना पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने सैंडविच भी बना,
और ये वीडियो सुबह से चल रहा है और इस वीडियो का मैंने एंड भी नहीं किया, तो मैंने सोचा इस वीडियो का एंड करते हैं, थोड़ी सी बात करते हैं। और आज जो मेरी वीडियो गई है ना, उस पर एक कमेंट आ रहा था, क्योंकि कल मैंने जो डोसा तवा और लंच बॉक्स दिखाया था ना, तो डोसा तवे के लिए आया था कि वो कितने का है, और ये भी पूछा था कि उस पर मतलब बेसन के चीले बन जाते हैं कि नहीं, तो वो सब भी बन जाते हैं, बेसन का चीला बनाओ उत्पम बनाओ, कुछ भी बनाओ, मतलब बहुत सारी चीज़ें इस पर बन जाती हैं। और आगे आने वाली वीडियो में मैं भी शेयर करूँगी, जो जो बनाऊँगी इस पर वो सब भी मैं शेयर करूँगी। और उसके लिए रेट के लिए भी पूछा था कि कितने का है, तो मैंने कमेंट में गलत बता दिया था उनको। जैसे उनको बताया था मैंने ग्यारह सौ रुपये का, लेकिन मैंने उसका जब पर्चा देखा ना, जब निकाल के, क्योंकि मुझे मतलब ऐसे दो तीन चीज़ लेते हैं ना तो ध्यान नहीं रहता हमें कितने का क्या चीज़ है। तो मैंने अभी मतलब वो देखा उठा के, मैंने कहा देखूं कितने का है, तो वो तेरह सौ पंद्रह रुपये का है, तेरह सौ पंद्रह रुपये का आया है डोसा तवा। लेकिन इसमें मतलब हल्के वाले भी थे, आठ सौ रुपये का भी था और कई थे इसमें। लेकिन उन्होंने जब बोला ना कि घर के लिए यूज के लिए चाहिए तो ये वाला ले लो, थोड़ा मतलब अच्छा है, अच्छी क्वालिटी का है और भारी भी है। तो जैसे कोई भी चीज़ बनाते हैं तो हमें मतलब लगने का डर नहीं रहता। और मतलब अच्छा बताया उन्होंने, दुकान वाले जो अंकल हैं ना, काफ़ी बुजुर्ग हैं, तो वो बोले घर के लिए ले जा रहे हो तो ये वाला लेके जाओ। और जो प्रांशु के लिए लंच बॉक्स लाई थी ना, वो तीन सौ सत्तर रुपये का था। लेकिन वो मैंने आज जब लंच रखा ना उसके लिए, तो वो ना बेकार है, मुझे नहीं अच्छा लगा। जैसे लाई थी, मैंने कहा थोड़ा स्टील का ढक्कन है तो अच्छा रहेगा, लेकिन मुझे पसंद नहीं आया वो। आज ही रखा मैंने लंच, और जब दोपहर में वापस लेके आया ना तो मुझे अच्छा पसंद नहीं आया वो। तो चलिए इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूंगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं एक अच्छी सी recipe के साथ, अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।